महिलाओं के साथ चेन जपटमारी के कई वाइरल वीडियो आपने देखे होंगे लेकिन आज के वीडियो में इन चेन स्नैचर्स की हिम्मत के तो क्या कहने ये वीडियो है कानपूर के चकेरी थानाक्षेत्र की फ्रेंड्स कॉलोनिका CCTV फुटेज में दिख रहे डेट और टाइम के अनुसार ये वीडियो गुरुवार 1 दिसंबर तो पहर 12 बचकर 11 मिनट के आसपास का है ऐसा भी नहीं है कि ये कोई बेहत सुनसान जगा हो क्यूंकि वारदात से ठीक पहले वीडियो में दो औरतें भी गली से गुजरती हुई दिखाई दे रही है इतने में TVS अपाचे बाइक पर सवार दो लड़के दिखाई देते हैं जिन में से सिर्फ एक ने हेलमेट पहना हुआ है उनके ठीक पीछे हॉंडा एक्टिवा पर एक महिला भी गुजर रही है बाइक सवार सीधे चलते चलते अचानक से बाइक को वापस घुमाता है और पीछे से आ रही औरत को अचानक से स्कूटी के ब्रेक लगाने पड़ते हैं देखने में एक बार को लगता है जैसे बाइक वाले लड़के रास्ता भूल गए हो और बाइक वापस घुमा रहे हैं और ये दोनों दिखावा भी ऐसा ही करते हैं जैसे मानों गलत गली में आ गए हो पीछे बैठा लड़का बाइक से उतर जाता है अब स्कूटी पर बैठी औरत बाइक के आगे निकलने की कोशिश करती है लेकिन ये बाइक पर बैठा बंदा रास्ते को ब्लॉक कर देता है इतने में औरत बाइक वाले पर नराज हो जाती है और बहस करने लगती है बहस क्या बाइक वाले लड़के को सुना रही होगी कि तुम्हें तमीज नहीं है बाइक चलाने की, ऐसे कोई ब्रेक मारता है क्या खेर, उधर जो लड़का बाइक पर पीछे बैठा था, वो बाइक की दूसरी ओर चला जाता है यहां खड़े होकर उसे महिला की चेन का प्रॉपर व्यू मिल गया महिला को उनके इरादों की भनक तक नहीं लगी बाइक सवार लड़का बाइक वापस घुमा जरूर लेता है लेकिन स्कूटी सवार औरत इतनी ज्यादा नाराज थी कि पलट कर उसे खरी खोटी सुनाने में लगी रही बस फिर क्या था, बाइक चला रहे लड़के के साथी को जो मौका चाहिए था वो मिल गया औरत बाइक सवार को डाटने में लगी रही और उधर उसके साथी ने महिला के गले में हाट डाल कर चेन तोड़ने की कोशिश की लेकिन पहली बार में उसके हाट चेन नहीं महिला के गले में लिपटा दुपटा आता है वो फिर कोशिश करता है और इस बार चेन तोड़ने में काम्याब हो जाता है महिला जितनी देर में स्कूटी छोड़ कर उसे पकड़ने दौड़ती है वो फरार हो जाता है ये पूरी घटना पास ही लगे CCTV कैमरे में कैद हो गई ये पूरी वारदात देखने के बाद तो कहना होगा कि इन जपट मारों के हौसले इतने बुलंद हैं कि दिन दहाडे सरे राह महिलाओं की स्कूटी जबरन रुकवा कर वारदात को अंजाम दे रहे हैं क्योंकि इस से पहले हमने अमूमन चेन स्नैचिंग की ऐसी वारदातों को देखा है जिसमें महिला किसी जगा खड़ी रहती है या पैदल जा रही होती है लेकिन चलती स्कूटी को रुकवा कर चेन लूटना तो नेक्स्ट लेवल की स्नैचिंग है यानि ये बदमाश अब जपट मारी के नए नए तरीके इख्तियार करने लगे हैं और इसलिए महिलाओं को सतर्क रहने की ज़रूरत है NBT Online की रिपोर्ट झाल